नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ धनु राशि के लिए मार्गी शनि व गुरु का क्या फल होगा। शनि व गुरु जो हैं मई में वक्री हुए थे और अब सितंबर 2020 में पहले गुरु मार्गी होंगे और फिर शनि मार्गी होंगे। 12 सितंबर को देवगुरु बृहस्पति मार्गी हो जाएँगे और 29 सितंबर को शनि महाराज मार्गी हो जाएँगे। गुरु व शनि के मार्गी होने का क्या प्रभाव पड़ेगा धनु राशि के जातकों पर, इस वीडियो में हम इसी बात का विचार करेंगे। गुरु व शनि के मार्गी होने का मैं आपको ये जो बता रही हूँ, उसके लिए मैंने आप लिया है आपकी चंद्र राशि को। जैसे आपकी कुंडली में अगर जहाँ चंद्रमा लिखा है, अगर वहाँ पर नौ नंबर का अंक लिखा हुआ है, जैसे आपके सामने कुंडली है कि जहाँ चंद्रमा लिखा है वहाँ पर नौ नंबर का अंक लिखा हुआ है, इसी प्रकार अगर आपकी जन्म कुंडली में भी जहाँ चंद्रमा लिखा है वहाँ पर नौ नंबर का अंक लिखा हुआ है, तो इसका अर्थ होता है कि आपकी बनती धनु राशि। और आप ये वीडियो देख सकते हैं। तो धनु राशि के लिए मार्गी शनि व गुरु का क्या फल होगा, और मैं ये जो वीडियो बना रही हूँ उसकी जो समय अवधि है वो 20 नवंबर 2020 तक ही है, क्योंकि गुरु जो है 20 नवंबर 2020 तक ही धनु राशि में है, उसके बाद गुरु जो है मकर राशि में चले जाएँगे। तो गुरु का फल जो है 20 नवंबर 2020 तक का मैंने इसमें बताया है। अब हम देखें कि हम शुरुआत करते हैं 24 जनवरी 2020 से। 24 जनवरी 2020 को स्थिति ये थी कि देवगुरु बृहस्पति तो धनु राशि में थे और शनि महाराज ने प्रवेश किया धनु राशि में, धनु राशि से प्रवेश किया मकर राशि में 24 जनवरी 2020 को। मई में 11 मई के आसपास शनि महाराज जो हैं वक्री हो गए। अब शनि महाराज जब वक्री हो गए तो शनि महाराज मकर राशि के अलावा अपनी पिछली राशि का भी इफेक्ट देने लगे, एक भाव पीछे का भी इफेक्ट देने लगे, जिसके कारण शनि महाराज धनु राशि का भी इफेक्ट देने लगे। तो उसका प्रभाव धनु राशि के जातकों पर क्या पड़ेगा, इसको हम देखते हैं। शनि महाराज कहते हैं तीन, छह और ग्यारह का सबसे अच्छा फल देते हैं। शनि महाराज 24 जनवरी 2020 से आपकी मकर राशि में दूसरे भाव में चल रहे हैं, वो मार्गी थे। 11 मई के आसपास शनि महाराज वक्री हुए। वक्री होने से शनि महाराज और अधिक बलशाली हो गए और वक्री होने से ग्रह जिस राशि में बैठा होता है उसकी पिछली राशि का भी इफेक्ट देने लगता है, तो शनि महाराज धनु राशि का भी इफेक्ट देने लगे। अब आपको ये तो पता है कि मैंने लिखा है कि शनि महाराज तीन, छः और ग्यारह का अच्छा फल देते हैं, तो शनि महाराज ना तीन में है, ना छः में है, ना ग्यारह में है। शनि महाराज बैठे हुए हैं धन भाव में, यानी धन भाव में शनि महाराज नेगेटिव हैं। और जब वो वक्री हो गए तो वो लगन का भी इफेक्ट देने लगे और लगन भी उनके लिए नेगेटिव है। तो इस प्रकार शनि महाराज जब मार्गी थे तब तो खाली धनभाव का इफेक्ट दे रहे थे, तो सिंगल नेगेटिव थे, और जब वक्री हुए तो वो लगन का भी इफेक्ट देने लगे। इस प्रकार दो नेगेटिव भावों का शनि महाराज इफेक्ट दे रहे थे। वो नेगेटिव भावों का जो इफेक्ट मिल रहा था वो आपको काम में बाधा दे रहा था। आपको कभी कुटुंब की प्रॉब्लम आ जाती थी, कभी आपको धन की प्रॉब्लम आ जाती थी, कभी जीवन साथी से विवाद हो जाता था, कभी पार्टनरशिप में प्रॉब्लम आ जाती थी, कभी जॉब में ऐसा लगता था कि कभी कोई छटनी ना हो जाए, कभी जॉब छोड़नी पड़ेगी। इस तरह की कई तरह की समस्याएँ आपके दिमाग में आ रही थी, क्योंकि शनि महाराज ना लगन से अच्छे होते हैं, ना शनि महाराज धनभाव से अच्छे होते हैं। बस संतोष ये है कि शनि महाराज अपनी राशि में बैठे हुए हैं तो धनेश स्वराशि का है और शनि महाराज की दृष्टि एकादश भाव पर है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, वो हमारे लिए सुरक्षित है। तो मकर के शनि तो हमारे लिए इतने नेगेटिव नहीं है, लेकिन जब शनि मकर के साथ साथ लगन का भी इफ़ेक्ट देने लगे तो वह स्थिति बहुत बिगड़ गई और यह स्थिति बिगड़ी शनि के वक्री होने से। शनि वक्री हुए, वो धनभाव का भी इफ़ेक्ट दे रहे थे और लगन का भी इफ़ेक्ट दे रहे थे। अब उनतीस सितंबर 2020 को शनि महाराज जो है पुनः मार्गी हो जाएँगे। अब शनि महाराज जो पुनः मार्गी हो जाएँगे तो वो उनका लगन का इफ़ेक्ट खत्म हो जाएगा। अब शनि का महाराज केवल आपके धन भाव का इफ़ेक्ट देंगे और धन भाव में शनि महाराज स्वराशि के हैं और उनकी एकादश भाव एक दृष्टि है। ये बात सही है कि शनि महाराज ना तीन में है, ना छः में है, ना ग्यारह में है, लेकिन तब भी क्योंकि धनेश राशि का है वो हमारे लिए संतोषजनक बात है। तो इसलिए मैंने लिखा है कि जब मार्गी हो जाएँगे तो मार्गी होने से शनि महाराज केवल धन भाव का फल देंगे, आपकी जो दो दो अशुभ भावों का फल दे रहे थे वो फल खत्म हो जाएगा, आपकी कार्यों की बाधाएँ दूर होंगी और आपकी मानसिक पीड़ा कम होगी। लेकिन तब भी मैं कहूँगी क्योंकि धन के भाव में शनि महाराज बैठे हैं और शनि महाराज धन के इतने कारक ग्रह नहीं माने जाते, धन के कारक ग्रह गुरु माने जाते हैं, इसलिए आप धन संबंधी मामलों में सावधानी रखें क्योंकि धन के कारक गुरु अभी भी गोचर में आपके बारे में चल रहे हैं। जब ये धन के कारक गुरु भी मकर राशि में आपके पास आ जाएँगे, सेकंड भाव में आपके पास आ जाएँगे 20 नवंबर से, तो आपके लिए थोड़ी सी पॉजिटिविटी अपने आप आ जाएगी कि 20 नवंबर को लग्नेश दूसरे भाव में आ जाएगा और उसकी शनि महाराज के संग युति हो जाएगी। धनेश की और लग्नेश की युति 20 नवंबर 2020 से हो जाएगी, वो आपके लिए पॉजिटिव होगी। अब हम गुरु की बात करें, देवगुरु बृहस्पति जो है वो दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारह का अच्छा फल देते हैं, लेकिन इस समय बृहस्पति जो है लगन पर चल रहे हैं। लगन के बृहस्पति इतने शुभ नहीं मानते, लेकिन लगन के बृहस्पति की जो दृष्टियाँ हैं वो बहुत शुभ होती हैं, क्योंकि पहली दृष्टि पंचम भाव पर, दूसरी दृष्टि सप्तम भाव पर और तीसरी दृष्टि भाग्य भाव पर पड़ती है और तीनों भाव हमारी लाइफ में इंपॉर्टेंट है। पंचम भाव विद्या बुद्धि संतान, सप्तम भाव से जीवन साथी का विचार करते हैं, भाग्य भाव से हमारा भाग्य कैसा रहेगा, हमारे माता पिता कैसे रहेंगे, हमारा धर्म कैसा होगा, इन सब बातों का विचार करते हैं। तो इन पर गुरु की दृष्टि बहुत शुभ मानी जाती है, क्योंकि गुरु की दृष्टि ऐसी होती है जैसे अमृत पड़ जाता है, जैसे किसी चीज पे अमृत पड़ जाता है, वैसी गुरु की दृष्टि में भी अमृत वाला फल मांगा गया है। तो पहले गुरु मार्गी थे तो वो सप, पंचम सप्तम और नवम भाव पर दृष्टि दे रहे थे, लेकिन अब क्या हुआ कि गुरु जो है मई में वक्री हुए तो गुरु बारहवें घर का इफेक्ट देने लगे। अब बारहवें घर का गुरु क्या होता है कि आपको कई तरह की बाधाएँ डालता है। एक तो बारहवें घर का गुरु जो है पितृदोष का इफेक्ट देता है, दूसरा ऐसा गुरु खर्चे कई कराता है, और दूसरे खर्चे कराने के साथ आपकी भागादौड़ी बड़ी बड़ी होती है। आप इस स्थान पे बैठे हैं दूसरे स्थान पे बैठे हैं, यानी आपको अनावश्यक रूप से भागादौड़ी होगी, काम भी करेंगे तो उसमें व्यर्थ की भागादौड़ी हो जाएगी, फिर वो काम होगा, यानी कोई भी काम आप चैन से नहीं करेंगे, हर काम में आपके खर्चे होंगे और मानसिक परेशानी अलग होगी। रीजन क्या मानसिक परेशानी का मैं बताऊं कि बारहवें घर का गुरु है तो उसकी दृष्टि अष्टम भाव पर पड़ेगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, जब भी किसी ग्रह की गोचर में दृष्टि अष्टम भाव पे पड़ती है तो वो ग्रह कुछ ना कुछ अपने आप नेगेटिव हो जाता है, क्योंकि अष्टम भाव है बाधाओं का भाव। तो गुरु की दृष्टि जो आपके लग्नेश की दृष्टि अष्टम भाव से कनेक्टिविटी बन रही थी, वो नेगेटिविटी लाती है। कई बार डिप्रेशन की अगर स्थिति आएगी तो जातक सीधा सुसाइड करने के बारे में सोचेगा, क्योंकि उसके लगन की कनेक्टिविटी अष्टम से बन रही है। इसलिए अष्टम भाव से अगर गोचर में किसी ग्रह की कनेक्टिविटी बनती है तो वो ग्रह हमेशा प्रॉब्लम देता है। वही धनु राशि के जातकों के संग हो रहा था कि उनका लग्नेश ही वक्री चल रहा था और वो अष्टम भाव से कनेक्टिविटी कर रहा था, जिससे उनको प्रॉब्लम हो रही थी। लेकिन अब 12 सितंबर से गुरु मार्गी हो जाएँगे और गुरु केवल लगन का फल देंगे, तो आपकी व्यर्थ की भागदौड़ी खत्म हो जाएगी, मानसिक परेशानी खत्म हो जाएगी और आपके खर्चों में भी कमी आएगी। तो ये फायदा होगा धनु राशि के जातकों को। इसलिए मैंने लिखा है कि मार्गी शनि व गुरु का क्या फल होगा। मार्गी शनि व गुरु का फल होगा शुभ, क्योंकि शनि जो पहले नेगेटिव दो डबल नेगेटिव इफेक्ट दे रहे थे कि लगन का और धन का, अब वो खाली एक धन के भाव का नेगेटिव इफेक्ट देंगे और गुरु जो बारहवें घर का इफेक्ट दे रहे थे वो इफेक्ट खत्म हो जाएगा, गुरु आपके लगन से इफेक्ट देंगे। तो इस प्रकार धनु राशि के लिए जो शनि और गुरु का ये जो मार्गी होना है वो बहुत हर देर तक शुभ रहेगा। लेकिन तब भी मैं कहूंगी कि धन से धन से जुड़े मामलों में धनु राशि के जातक सावधानी बरतें। साथ ही धनु राशि के जातक जो इस समय, क्योंकि लगन पे गुरु की दृष्टि है, नवम पंचम से संबंध बन रहा है, जो बार बार नौकरी बदलने के बारे में सोच रहे हैं, मैं उनसे कहूंगी कि अभी नौकरी बदलने का कोई विचार ना करें, अभी रुकें। 20 नवंबर 2020 को जब आपके लग्नेश जो है दूसरे भाव में आ जाएंगे तब नौकरी बदलें, लेकिन तब भी सावधानी रखिएगा क्योंकि यहाँ पे लग्नेश गोचर में आपके नेगेटिव हो रहे हैं। अगर आपकी दशाएं बहुत अधिक पॉजिटिव हुई तब आप ये कदम उठाइएगा, नहीं तो हानि होने की संभावना है, क्योंकि धन के कारक गुरु बारहवें चल रहे हैं और धनेश शनि जो है धन का कोई ज़्यादा अच्छा इफेक्ट नहीं देते, इसलिए धन संबंधी मामलों में धनु राशि के जातकों को बहुत अधिक सावधानी रखने की जरूरत है। तो दर्शकों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।